तो दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं fantasy sports spy YouTube channel और मैं हूं गौरव। आज हम जो चैनल में मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा प्रीमियर लीग का match Everton versus West Brom Albion के बीच। इस मुकाबले का करता है डिटेल एनालिसिस। तो दोस्तों बात करें Everton और West Bromwich Albion की, आप जानते होंगे कि Everton पिछले काफ़ी सीजन से प्रीमियर लीग में है और एक एवरेज मिड टेबल की टीम है प्रीमियर लीग में। वहीं जो वेस्ट ब्रॉम की टीम है ये लास्ट सीजन यानी लास्ट दो सीजन प्रीमियर लीग में नहीं थी, रिलीगेट हो गए थे, लेकिन इस सीजन इन्होंने वहाँ चैंपियनशिप जो होती है एक टियर नीचे, वहाँ सेकंड पोजीशन में फिनिश करके प्रीमियर लीग में फिर से अपनी एंट्री ले ली है। तो यहाँ पे मैच काफ़ी अच्छा होने वाला है। गुडिसन जो कि Everton का होम ग्राउंड है, वहाँ ये मैच खेला जाएगा। आज रात, आज शाम सॉरी फाइव पी एम पे मैच शुरू होने वाला है। तो अब बात करते हैं इन दोनों टीम्स के लास्ट मैच की। अभी तक दोनों टीम्स ने प्रीमियर लीग का एक एक मैच खेला है, यानी कि अभी तक एक ही मैच डे हुआ है और वो एक एक मैच दोनों टीम्स ने खेला है। इसके अलावा एक मैच काराबाओ कप का मैच खेला है जिसमें कि टीम्स ज़्यादा फोकस नहीं करती, अपनी वीक टीम्स उतारती है। तो ये वो मैच था Everton ने जो अपना लास्ट मैच खेला, बहुत बेहतरीन एक जीरो से विक्ट्री इन्होंने दर्ज करी टॉटनम जैसी स्ट्रॉन्ग टीम के अगेंस्ट, और बहुत अच्छी शुरुआत हुई थी। उसके बाद तीन जीरो से सालफर्ड काराबाओ कप का मैच है, इसमें बहुत वीक टीम खिलाती है टीम्स, इनकी वीक टीम ने ही सालफर्ड जैसी कमजोर टीम को तीन जीरो से हरा दिया था। अब Everton में इस सीजन इनके मैनेजर कार्लो एंसेलोटी ने मिडफील्ड में तीन बेहतरीन साइनिंग्स की है, जिसकी बदौलत Everton की टीम लास्ट सीजन से और ज़्यादा स्ट्रांग नज़र आ रही है और इस सीजन टॉप सिक्स की कंटेंडर भी हमें नज़र आ रही है। तो बहुत स्ट्रांग हो चुकी है Everton के बारे में आगे बात करता हूँ कि कौन-कौन से प्लेयर आए हैं नए और कैसा वो इम्पैक्ट डाल सकते हैं। वेस्ट ब्रॉम के बारे में कहना चाहूँगा, अपने प्रीमियर लीग के पहले मैच में तीन जीरो से लेस्टर से बुरी तरह हारे। उसके बाद काराबाओ कप में इन्होंने भी हारोगेट जैसी एक बहुत वीक टीम को तीन जीरो से हराया। ये जो काराबाओ कप वाला मैच है आप इसे इग्नोर कीजिए, इसमें मेन टीम नहीं खेली। आप दोनों का पहला पहला मैच देखेंगे तो एक टीम जीती है बड़ी टीम के अगेंस्ट, दूसरी टीम हारी है। तो यहाँ पे आपको इससे अंदाज़ा लग जाएगा कि आज के मैच में भी Everton क्लियर फेवरेट्स है। अब बात करते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप की। पहले Everton की लाइनअप की बात करते हैं। तो जो तीन नई साइनिंग्स Everton ने की है वो है एलन, एडमोनो डिकोरे और हामस रोड्रिगस, जो कि रियल मैड्रिड के प्लेयर है और प्लेयर थे, फॉर्मर रियल मैड्रिड प्लेयर और one of the world best striker हुआ करते थे, सॉरी अटैकिंग मिडफील्डर। लेकिन अब इनके बारे में बात करता हूँ उससे पहले Everton के जो गोलकीपर होने वाले वो होंगे जॉर्डन पिकफोर्ड, जो कि इंग्लैंड के भी नंबर वन गोलकीपर है और डिसेंट सेव कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा अटैक Everton ही करेगी तो शायद मेरे अनुसार इनसे ज़्यादा सेव जो अपोजिशन के गोलकीपर है सैम जॉन्स्टन वो कर सकते हैं। तो एक डिसेंट चॉइस हो सकते हैं, उतना मैं आपको एसएल में इनको रिकमेंड नहीं करूंगा। चार इनके डिफेंडर्स में दो फुल बैक्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाएगा। ये दोनों दोस्तों कोलमैन और लूकस डीन, खासतौर पे लूकस डीन, ये बहुत बहुत क्रिएटिव प्लेयर है, बहुत ज़्यादा चांसेस बनाते हैं। लास्ट सीजन के मैंने स्टेट्स इनके इसलिए लिखे, सात असिस्ट थे इनके, टैकलिंग के पॉइंट भी दे सकते हैं, इंटरसेप्शन के पॉइंट भी दे सकते हैं, चांसेस क्रिएटेड के पॉइंट भी दे सकते हैं, असिस्ट भी कर सकते हैं, शॉट्स ऑन टारगेट भी ले सकते हैं। तो एक कंप्लीट लेफ्ट बैक मैं इन्हें कहूँगा और प्रीमियर लीग के टॉप थ्री फोर लेफ्ट बैक में है ये, तो मेरे हिसाब से तो मस्ट पिक रहने चाहिए। इवन आप इन्हें चाहे तो एक पंट लेके एसएल में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। राइट बैक पोजीशन में सेमिस कोलमैन भी एक डिसेंट प्लेयर है, पिछला मैच इनका काफ़ी अच्छा गया था टॉटनम के अगेंस्ट और डिसेंट टैकलिंग वगैरह के पॉइंट दे सकते हैं और पासेस बना सकते हैं, असिस्ट करने में केपेबल है। दो सेंटर बैक माइकल कीन और येरी मीना खेलेंगे, ये दोनों पासेस बनाएंगे और उतना ज़्यादा आज टैकल वैकल ये करेंगे नहीं क्योंकि पोजीशन ज़्यादा Everton ही डोमिनेट करेगी, तो डिसेंट पॉइंट दे सकते हैं। लेकिन हेडर्स में दोनों केपेबल है, जो कॉर्नर्स होते हैं उसमें हेडर्स के थ्रू गोल करने में तो अच्छी चॉइस हो सकते हैं ये दोनों भी। अब इनके जो दो होल्डिंग मिडफील्डर्स खेलेंगे उसमें एलन इनकी नई साइनिंग नेपोली से आए हैं और पिछले टॉटनम वाले मैच में मैन ऑफ द मैच थे। ये प्लेयर ने उस मैच में बहुत बेहतरीन परफॉर्म किया था, बहुत बार इन्होंने पोजीशन जब टॉटनम के पास थी तो वो पोजीशन अपने पास ली थी। इसके अलावा इंटरसेप्शन किए थे, टैकल किए थे। आज के मैच में भी कुछ ऐसे ही कर सकते हैं, पासेस बनाएंगे, इंटरसेप्शन करेंगे, टैकलिंग करेंगे और इसके साथ ही पीछे से आगे के प्लेयर्स को लॉन्ग बॉल्स दे सकते हैं जिससे कि असिस्ट का चांस भी बढ़ जाता है और चांसेस क्रिएटेड के पॉइंट भी दिला सकते हैं। तो जो एलन करके प्लेयर है दोस्तों, ये भी एक बहुत अच्छी चॉइस हो सकते हैं। बात करें इनके साथ जो दूसरे होल्डिंग मिडफील्डर खेलेंगे वो होंगे एंड्रे गोमिस। ये भी सेम एलन वाले ही रोल अपना सकते हैं, लेकिन ये इनके साथ एक कमी ये है कि ये 60 से 65 मिनट बाद सब्सटीट्यूट हो जाते हैं, इसलिए मैं इन दोनों में प्रीफर एलन को करूँगा। एडमनो डेकोरे भी एक बहुत अटैकिंग मिडफील्डर प्लेयर है और ये प्लेयर क्रिएटेड चांसेस क्रिएटेड कर सकते हैं। टैकल वगैरह के पिछले मैच में भी बहुत अच्छे इन्होंने पॉइंट दिए थे। इसके साथ ही शॉट्स ऑन टारगेट भी ले सकते हैं और गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है। ये भी एक बहुत अच्छे प्लेयर है। अब जो मैंने येलो में मार्क किया इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, लेकिन जो इनके फॉरवर्ड थ्री है, एक ड्रीम फॉरवर्ड लाइन है इस सीजन के लिए। James Rodriguez former Real Madrid player, must must important player. अपने डेब्यू में क्या ज़बरदस्त इन्होंने परफॉर्म किया, बहुत सारे चांसेस क्रिएट किए, चार से पाँच चांसेस क्रिएट किए, शॉट्स ऑन टारगेट ले रहे थे, गोल करने में केपेबल है, असिस्ट करने में केपेबल है और कॉर्नर्स भी ले रहे थे। तो मस्ट मस्ट पिक मेरे हिसाब से रहने चाहिए। इवन आप इन्हें रिचार्लिसन या काल्वर्ट लुइन में किसी एक को कैप्टन करके आप रोड्रिगस को वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। और आपको याद होगा 2014 वर्ल्ड कप के प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट थे, तो ये आपको याद रखना है। अब बात करता हूँ फॉरवर्ड टू इनके ड्रीम फॉरवर्ड जो ये दोनों हैं, रिचार्लिसन और काल्वर्ट लुइन। लास्ट सीजन दोनों के तेरह तेरह गोल थे और रिचार्लिसन के तीन असिस्ट थे और काल्वर्ट लुइन का एक असिस्ट था। मेरे हिसाब से इस टीम के दो बेस्ट प्लेयर, पिछले मैच में ही काल्वर्ट लुइन ने टॉटनम के अगेंस्ट गोल भी मारा और पेनल्टी मोस्ट प्रोबेबली शायद रिचार्लिसन लेने वाले, अगर पेनल्टी होगी तो, फिलहाल मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि लास्ट सीजन गुल्फी सिगिटसन लेते थे वो नहीं है, तो शायद रिचार्लिसन ले सकते हैं। और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, दोनों ही गोल असिस्ट करने में केपेबल है और दोनों ही शॉट्स ऑन टारगेट के पॉइंट दे सकते हैं। चांसेस क्रिएट करने में रिचार्लिसन थोड़ी ज़्यादा केपेबल है। तो मेरे हिसाब से मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन आज के मैच में इन तीनों या लूकस डीन, इन चार में से कोई दो रहने वाले हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी Everton के बारे में। अब बात करते हैं हम वेस्ट ब्रॉम एंड आल्बियन की। उससे पहले आप मेरे Telegram Channel से नहीं जुड़े तो काफ़ी कुछ आप मिस कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो आप at the rate fantasy sports five search मारेंगे, वन पॉइंट फाइव के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिलेगा, यहाँ से आपको जुड़ जाना है। लाइनअप आने के बाद इस मैच की आठ जी एल और एक एस एल टीम मैं वहीं पोस्ट करूँगा। साथ ही आज से I P L starters और रेगुलर हर I P L match की आज से जितने भी रेगुलर मैचेस हैं सबकी छः छः जी एल टीम मैं यहीं Telegram Channel में अपने पोस्ट करने वाला हूँ, तो ज़रूर जुड़ जाइए। फुटबॉल की जीएल के साथ साथ आईपीएल की जीएल भी मिलेगी और जो फुटबॉल मैचेस मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ वो भी मैचेस कवर होते हैं। एसएल टीम तो लगभग हर मैचेस की मिलती है और एक दो से तीन मैचेस की जीएल भी रोज़ पोस्ट करता हूँ, तो ज़रूर जुड़िए Telegram Channel के साथ। अब बात करते हैं वेस्ट ब्रॉम की। सैम जोहान्स्टन इनके गोलकीपर होने वाले हैं। आज के मैच में काफ़ी अच्छे सेविंग पॉइंट्स हमें ये देंगे क्योंकि रिचार्लिसन, जेम्स, डकोरे, काल्वर्ट लुइन जैसे प्लेयर बहुत ज़्यादा शॉट्स ऑन टारगेट लेंगे, तो जॉन्स्टन एक बहुत अच्छी चॉइस हो जाते हैं। अब ये खेलते हैं five in the back formation में, जिनके इनके जिसमें इनके तीन सेंटर बैक और दो फुल बैक्स खेलते हैं। तीन सेंटर बैक सेमी अजोई, बार्टली और ओशी होंगे। इन तीनों का काम ही होगा Everton के अटैकर्स को रोकने का, टैकलिंग वगैरह के तीनों पॉइंट दे सकते हैं और इंटरसेप्शन क्लियरेंसेस के भी। लेकिन अगर तीनों में किसी एक को प्रीफर करना होगा तो मैं सेमी अजाई को करूँगा, जो कि हेडर्स में भी काफ़ी अच्छे हैं। लास्ट सीजन चैंपियनशिप में पाँच गोल भी इन्होंने स्कोर किए थे, सारे गोल हेडर्स में ही मारे थे। तो सेमी अजय मेरी इन तीनों में फर्स्ट प्रेफरेंस लेंगे, लेकिन क्लियरेंसेस, चांसेस क्रिएटेड, टैकल वगैरह के तीनों पॉइंट देंगे। अब एक चीज़ यह है, Everton जितने गोल मारेगी, तीन गोल भी मार सकती है, चार भी, दो भी, तो ये सब चार चार माइनस पॉइंट दे सकते हैं, तो ये इनमें एक माइनस पॉइंट आता है। फुल लॉन्ग और टाउनसेंड इनके दो फुल बैक्स दोनों बहुत अच्छे प्लेयर हैं, दोनों ही आज टैकलर क्लियरेंस के पॉइंट देंगे और दोनों ही पीछे से चांसेस क्रिएट भी कर सकते हैं, तो इसलिए मैंने इन दोनों को येलो में मार्क किया। ये सेंटर बैक से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये दोनों इनके फुल बैक्स हो सकते हैं। सॉयर्स और लिवरमोर दो होल्डिंग मिडफील्डर्स होंगे, इनका काम भी वही होगा, उतना ज़्यादा अटैक करेंगे नहीं, लेकिन कभी-कभी लिवरमोर थोड़े ज़्यादा मेरे को डिसेंट लगते हैं, ये पीछे से आगे को आके रैंडमली आगे को रन बनाते हैं, जिससे कि कभी-कभी शॉट्स ऑन टारगेट लेते हैं और इससे असिस्ट और गोल का चांस बढ़ जाता है। बाकी सॉयर्स एक प्रॉपर डिफेंसिव मिडफील्ड वाले ही प्लेयर है, ये भी वही टैकल वगैरह ही करेंगे, उतना ज़्यादा अटैक करेंगे नहीं। लेकिन इनके दो विंगर्स हैं मुझे बहुत पसंद है, और ग्रेडी डिंगियाना, ये दोनों ही खासतौर पे परेरा तो इस टीम के बेस्ट प्लेयर थे लास्ट सीजन चैंपियनशिप में भी, बहुत क्रिएटिव प्लेयर है, गोल कर सकते हैं, असिस्ट कर सकते हैं, चांसेस बना सकते हैं। सबसे ज़्यादा shots on target last season इन्होंने ही लिए थे, तो मेरे हिसाब से मस्ट मस्ट पिक रहेंगे।
टिंगियाना आपको पता होगा वेस्ट हैम में खेलते थे, अब वेस्ट ब्रॉम चले गए, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। इनका भी काम वही होगा, गोल असिस्ट करने में केपेबल है, चांसेस बनाने का, शॉट्स ऑन टारगेट लेने का। तो ये दोनों मस्ट मस्ट पिक मेरे हिसाब से, तो ये दोनों आपकी टीम में होने चाहिए। रॉबिन्सन नए प्लेयर है, शेफील्ड यूनाइटेड से है, उतना ज़्यादा इंपैक्ट कुछ डाला नहीं। लास्ट जो काराबाओ कप वाला मैच हुआ था वीक टीम के अगेंस्ट, उसमें गोल जरूर मारा, लेकिन फिर भी उतना इंप्रेसिव परफॉर्मेंस इनका रहा नहीं, तो मैं तो इनको इग्नोर करूँगा, लेकिन एक पंट पिक आपके लिए साबित हो सकते हैं फिर भी। तो ये कुछ वेस्ट ब्रॉम के बारे में इन्फो थी। मोस्ट प्रोबेबली ये इलेवन रहने वाली है, इसमें या तो एक से ज़्यादा एक आधी चेंज हो सकता है। कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर जो निकल के आए असल में आप देखते हैं, Everton से Richarlison, Calvert Lewin, James Rodriguez, Lucas Digne, Allan और एडमोनो डिकोरे। वेस्ट ब्रॉम से मैथ्यूज परेरा, डिंगाना, फर्लंग और इनके गोलकीपर सैम जोहान्स्टन। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर है। प्रिडिक्शन क्लियरली Everton फेवरेट है, टू जीरो मेरी प्रिडिक्शन है Everton के फेवर में, लेकिन जीएल में हमें हर एक कॉम्बिनेशन के लिए तैयार रहना है, जैसे zero zero draw, one zero West Brom, one zero Everton, two two draw, ऐसे करके इस मैच की आठ जीएल और एक एसएल टीम आपको चाहिए तो आप मेरे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो at the rate fantasy sports five आप सर्च मारेंगे, वन पॉइंट फाइव के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिलेगा, यहाँ से आपको जुड़ जाना है। लाइनअप आने के बाद इस मैच की आठ जीएल और एक एसएल टीम मैं यही पोस्ट करने वाला हूँ। साथ ही आप ये देख रहे होंगे हर आईपीएल मैच की छः जीएल टीम आज से मैं रेगुलरली अपने चैनल में पोस्ट करूंगा, तो ज़रूर जुड़िए। आईपीएल की जीएल और इस मैच की जीएल चाहिए तो Telegram से ज़रूर जुड़ जाइए। तो दोस्तों ये था पूरा वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस दोनों टीम्स के बारे में डिटेल में हर एक प्लेयर की इन्फो मैंने दी, तो वीडियो पसंद आए एक लाइक जरूर मारिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। जय हिंद।